नमस्त, मैं हूँ अपका खाई आपका वीटा है पीरा योकी कैसे हैं आप सभी लोग आज की जो वीडियो का विशे हैं बहुत ही महतपूर हैं सर्थियां आ रही हैं सर्थि में समस्या होती है निमोनिया जखड़न सांस का सही से ना लेपाना साइनस का समस्या घढ़ जाना ऐ ऐसे बहुत सारी समस्याइं होती हैं तो आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा हम ऐसे छोटे-छोटे प्रणाया यह छोटे-छोटे आपको बढ़ा प्यारा सका जब भी आप कोई भी लंग से रिलेड़िड वरकाव करते हैं तो अपने शरीर को थोड़ा सा हिला ले ऐसे-ईसे कर ले इतने हाथवों को यहां रखी यहां रखी हिला है उसके बाद अपनी स्पाइन को पूरा सीधा रखे सुखासन, पदमासन, आलती-पालती मार के बैठ जाए अगर घुटनों में दर्द है तो पैरों को नटका कर बैठ जाए लेकिन करें जरूर, अब ये आपको छाती है इसके अंदर में जगड़ा है, करोना चल रहा है तो करोना के बाद, आफ्टर करोना, चाती में बहुत जादा सांस लेने की समस्या पाए गई है तो करोना वालों के लिए बहुत अच्छी है, अपनी चाती को ऐसे करना है जो आपका हाथ है, लेफ्ट वो राइट उठने पर जाएगा और आपकी घमर विस्क हो जाएगी, स्वास चोड़ते पर जाएगे स्वास बरेंगे, फिसाइड चेंज करेंगे आपको च्छाती को खिचाव देना है, फिसांस चोड़ा, फुराइट स्वाइन किया इसांस बर्टे पर वापिस आगे, ऐसा आपको दज़ दज़ बार उभ्यास करना है नमबर टू पर और क्या हो सकता है, अपने दुदो हाथों को लॉक करना है, हाथों को पीछे के तरफ लेके जाना है, इस तरीके से जॉइंट कर लेंगे और इसको इनहील, एक्जेल, नॉमल ब्रिधी के साथ, लंग्स को टाइट, ऐसे नहीं करना है, तो इसको एसे एक्सपार ही करना है, फिल लॉक लगा के तो आपके छाती की जगणन को ठीक करने के सबसे बड़ी अचीज, जैसे आप किसान को दीते हैं, खेट में काम करते हैं, तो कसी चलाता है, फाड़ा उठाते हैं, तो ऐसे लॉग लगाना है, इसको आप लिए बैट करते हैं, बैट की कैसे करना है, स्वास उपर भएंगे, इसका अभ्यास आपको करना है कम से कम 20 बार, आप इसका अभ्यास 20 बार करेंगे, तो आपकी छाती में बहुत अराम मिलेगा, नमबर 2, अब नमबर 3 पर हम आते हैं, स्वास को पूरा भरना है, अपने डायफनाम में, स्वास को पूरा छोड़ रहा है, यह पूरा वरकाट 10 मिनट का होता है, और कुछ नहीं देना, सिर्फ दिन में 2 बार, 10 मिनट सफार, 10 मिनट शाम दीजे, और छाती की बिमारियों से, फेफ़णों के प्राबलम से, निमोन कुम्बक लगा रहा है, अंते कुम्बक बार एक उपक, आपनी सुना भी होगा, तो आज मैं आपको यहीं सिखा रहा हूं, तो स्माइल करते हुए अपनी स्वास को छाती में रोकेंगे, बरे साथ भरिये, मिनिमम तीस सेकिन आपको रूपना है, मैकसिमम डेड़ मिनट तक जा सकता है, अगर किसी भी वेक्तिका तीस सेकिन से कम है, तो वो बिमार है, उसको लंग्स में कोई समस्या है, उसने अपनी प्रपर्टी का पूरा अप्यूग नहीं किया है, अगर वो जवान बच्चों के साती हो रहा है, क्यों होती है, चाती की बिमारी ये भी बता दू मैं आपको, अगर आप स्मोंकिंग जादा करते हो, आप बिंकिंग जादा करते हो, या किसी मेट्टो सिटीज में रहते हो, गुडगाव, फरिदाबाद, दिली, जैपूर, एमराबाद, हैदराबाद, स्वास से संबंदित रोग होते हैं, तो उन ही लोगों के लिए बहुत अच्छी अवर्गाउट है, अगर आप समझजारे से देख लेके साथ करते हैं, तो यह हो गया, स्वास को रोगना है, मैक्सिमम, खोल करना है, अब बूसरा एक और लंग्स के लिए, इसको जालंदर बन बोलते हैं, स्वास को पूरा निकाला, फिर स्वास पूरा बरा और चेंग को यहां लगा के, खोल करना है, स्वास को छोड़िए, पहले बरा, फिर छोड़िए, इसका अभियाज के पास यह दस्वार आप करें, लेकिन ध्यान रहें, चालंदर बन, यानि सर्वाइकल के पेशेंट्स के लिए नहीं बना है, स्वाइकल रहता है, तो इसको ना करें, आप नॉमल ही करें, अन्यता ना करें, क्योंकि पेम भढ़ सकता है, और एक होता है प्रणायाम जो सबसे अच्छा होता है, छाती के लिए, प्रस्ति का प्रणायाम बोलते हैं, स्वास बढ़ते क्या है अगर आपके दिमाग में oxygen की quantity कम जाती है, तो oxygen बढ़ जाता है, नीरो ट्रांसमेटर अच्छा काम करने लग जाते हैं, नुकसान क्या है, जो दिल के रोगी होते हैं, इस्टेंट वाले होतां को प्रणायाम आ जाती है, कभी-कभी जो सो से जाधा कर लेते हैं, उनक प्रणायाम आपको इस तरीके से अपने आपको रगना है, इसका अभ्यास कर सकते हैं, एक और अभ्यास आपको बजाता हूं, दूसरे करना जाम बज़रासर में आएं, बड़े बुसक्राते वे गब्राना नहीं हैं, लेकिन गुट्टों के दढ़ खाले बड़े ध्यान से हैं, आप ऐसे बैठी हाथ लगाईए, स्वाप, चैस को पीछे लखिया और, और नीची के तरह आजाएं, इथा शक्ती रोपना है, जबरदस्ती कुछ भी नहीं करना है, जितना आपकी लिमिट उतना ही करें, स्वस्थ हो जाएं, बस्त, ये वीडियो जिम को भी लंक्स मे खिचाब रहता है, हिमोनिया रहता है, स्वास नहीं ले पाते हैं, चाती में जगना में हैं, भारी बनें, करोना हो गया है, करोना से बचना चाहते हैं, सास दीने में रीकत हैं, स्वास से इसे नहीं आती, सभी के लिए अच्छी है, बस स्ट्रीम लेते रहें, प्रणायाम क झाल झाल